हाय फ्रेंड्स, मैं हूं केशव कुमार साहू और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मेरी bajaj chetak 99। Friends, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा फ्रेंड्स, ताकि मेरा आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप मेरा वीडियो जल्दी से देख पाएँ। फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको किसी टॉपिक में वीडियो बना के दूँ तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा इंस्टा आईडी है bajaj chetak 99, या आप मेरे वीडियो पे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको उस टॉपिक में वीडियो बना के दूंगा फ्रेंड्स। और जैसे आप इंस्टा में मुझे मैसेज करते हैं तो मैं उसका तुरंत ही रिप्लाई करता हूं, जो भी प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन करता हूं, प्लस उस टॉपिक में वीडियो बना के भी देता हूं फ्रेंड्स। तो बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स, जो आप मुझे हमेशा सपोर्ट करके मतलब इतना दिन से सपोर्ट कर रहे हैं, प्लस आप मुझे मैसेज करते हैं, कमेंट करते हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मुझे 2-3 भैया लोग का मैसेज आ चुका है कि उनके स्कूटर में जो लाइट है वो बहुत ज़्यादा फ्यूज़ हो रही है। ये जो लाइट होती है वो बहुत ज़्यादा फ्यूज़ हो रही है, तो वो क्या कारण हो सकता है, तो उस टॉपिक में एक वीडियो बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स देखिए, पहली बात तो पहले जो हमारे स्कूटर होते थे उसमें बड़े बड़े वाले बल्ब होते थे इसमें। अब इसमें अभी आपको मैं दिखा रहा हूँ, इसमें जो हाइलोजन बल्ब लगे हैं, जो पतले जैसे आप बाइक में देखे होंगे उस टाइप के इसमें बल्ब लगे हुए हैं। पहले इसमें मोटे बल्ब रहते थे जिसकी जो लाइटिंग बहुत कम थी, लेकिन जब अब मैं इसमें हाइलोजन लगा के रखा हूँ और इस हाइलोजन की जो लाइटिंग है वो बहुत अच्छी है। और आपकी स्कूटर की जो लाइट है फ्यूज़ होने का 2-3 कारण है, एक कारण तो नहीं है, 2-3 कारण है। तो पहला कारण तो ये है फ्रेंड्स, आप कभी भी अपने स्कूटर को ऑन करते हैं, कभी भी अपने स्कूटर को ऑन करते हैं आप, तो आप ये ध्यान रखिएगा कि आपकी जो लाइट है, ये लाइट है उसका स्विच हमेशा बंद रहना चाहिए। क्योंकि जब आप किक मारते हैं और किक मारने से जो करंट जो है जब वो पैदा होती है ना, तो उस टाइम कुछ ज़्यादा मात्रा में निकलती है। उसमें वोल्टेज कंट्रोलर लगा होता है, लेकिन कई बार फ्रेंड्स उसकी वजह से फ्यूज़ होती है। तो आप कभी भी अपने स्कूटर को स्टार्ट करते हैं, रात हो दिन हो, कभी भी स्टार्ट करते हैं, तो आप इतना बात का ध्यान रखिएगा कि आपकी जो लाइट है हमेशा बंद रहना चाहिए। और एक और अगर प्रॉब्लम करती है तो आपकी जो साइड पैनल में वोल्टेज जो रेगुलेटर होते हैं, जो आपके करंट, जो आपके गाड़ी जो करंट मतलब पैदा कर रही है उसको कंट्रोल करती है, जो अंदर होती है। चलिए मैं इसको भी आपको दिखाता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये सामान मेरे स्कूटर में हमेशा रहता है, ये इस सामान मैं हमेशा अपने साथ रखता हूँ। तो ये देखिए, ये जो आप रेगुलेटर देख रहे हैं ना, ये वाला, तो अगर ये ख़राब हो गया है या किसी प्रकार से अगर शॉर्ट हुआ होगा, तो ये क्या करता है, जो आपकी स्कूटर जितनी भी मतलब वोल्टेज पैदा कर रही है, जितने भी वो मतलब वोल्टेज निकाल रही है वहाँ से, वो कंट्रोल नहीं कर पा रही है, वो डायरेक्ट बल्ब में भेज रही है। और आपकी जो बल्ब है वो 12 वोल्ट के होते हैं, ठीक है, तो उसके वजह से भी आपकी जो बल्ब है फ्यूज़ होती है। तो कई बार ये शॉर्ट हो जाता है या ख़राब हो जाता है, तो ये क्या है, आपके जो वोल्ट है उसको कंट्रोल नहीं कर पाता है, कई बार हाई कभी लो, और इसकी वजह से फ्यूज़ हो जाता है।
तो फ्रेंड्स एक बार आप इसको भी चेक कर लीजिएगा, ठीक है, अगर आपकी गाड़ी में ऐसा प्रॉब्लम है। और वायरिंग के ऊपर भी रहता है, अगर आपकी स्कूटर की कहीं भी वायरिंग अगर लूज़ है, आप ये इसको खोल लीजिएगा। खोलने के बाद इसमें जो वायरिंग होता है उसको अच्छे से देखिए। कई बार ऐसे होते हैं कि आपकी जो वायरिंग लूज़ है उसकी वजह से स्पार्क होते हैं, और उसकी वजह से स्पार्क भी होते हैं, कई बार उसमें आग लगने का चांस भी रहता है और बल्ब भी फ्यूज़ होते हैं। तो अगर आपकी स्कूटर में ऐसा कुछ प्रॉब्लम है तो आप ये सब चेक कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें।